Hello Friends, Welcome to Back to Back my YouTube channel Missile Classes Friends, हम लोग पिछला वीडियो में डिस्कस किये थे Semester 4 के Political Science Owners Paper 8 और Paper 9 के बारे में डिस्कस किये थे तो दोस्तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे Paper General, जिसमें दोस्तो General Paper यानि History के बारे में और दूसरा Paper डिस्कस करेंगे SEC के बारे में डिस्कस करेंगे तो Friends, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को प्लीज करके सब्सक्राइब करें बेल आइक़न को प्रेंश करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सेके Friends इस वीडियो को ज़ाद सज़ादा सेर करें, तो हम लोग सबसे पहले आज डिस्क्स करेंगे friends, कि कि इस प्रकार से जनरल पेपर याने हिस्ट्री के पेपर में 2019 के एक्जाम में कोशन पूछेगे हैं, वो कोशन हम लोग डिस्क्स करेंगे, उसके बाद हम लोग देन डिस्क्स करेंगे, एस इसी के फेपर के बारे में डिस्क्स करेंगे, तो चलिए हम लोग बीना देर के कोशन के ओर मूब करते हैं, कोशन के ओर जाने से पहले मैं सबसे पहले बताना चाहता हूं friends, कि आप अगर पहले बार एक्जाम दे रहे तो यह सबसे पहले आपके लिए इंपोर सरे यहां गड़बड़ी करते हैं कि कोशन का पढ़ते नहीं है कि पांच कहा या चार कहा है वह लिखते जाते हैं और इस तरह लिखते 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 इसका टाइम बीत जाता है, तो friends यहां एक्जाम देने से पहले कोशन पेपर को पहले ध्यान पुरुवक पढ़ें कि एक्जामिनर आपसे क्या कह रहे हैं, वह पढ़ने के बाद कोशन को एंसर लिखें, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि नहीं पांच परसन को उत्तर कहा है, तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकास कोशन 2019 में पुछे गए दे हैं, तो सबसे पहला कोशन आपसे पूछा ग उपलबधियों के बारे में डिसस करें, आपसे कहा जा सकता है फ्रेंड्स कोई भी एक popular man के बारे में आपसे उनकी जीवनी के बारे में आपसे पूछे जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि हैदर आली कहा है, तो हैदर आली के बारे ही पूछे, आपसे दूसरा कुछ भी पूछ सकते हैं तीसर पर आप देख सकते हैं कि कहा गया है कि उनेस अठारा सो चापपन तक अंगल आवद साम्दों की बी बेचना करें कोशेल कारें यह सिटार के वर्नर करें यह कोशन भी रृपीट होते हैं बार-बार फ्रेंट से उआ ध्यान रखें कोश्चन मबर 6 कहा है आप से कि 1813 से 1856 तक भारत के भारत में सिच्छा के विकास पर परकास जाले सिच्छा के विकास के पारे में दोस्तो एक कोश्चन स्वाट हो सके या तो लोग हो सके हार एक exam में पूछे जाते हैं तो इसको भी आप लोग याद रख सकते हैं Q7 के और मूब करते हैं Q7 मेरे तरफ से दोस्तों और आज का सबसे important question बना है कहा है कि 877 के बीदरों के कारण एवं परिणाम पर प्रकाश जाले सबसे important question है friends चली अगला question के और देखते हैं अगला question आप से कहा गया है कि 1919 के आधिन्यम के दोरा प्रांतों में लागू की गई धेरी सासन परनाली का वर्नन कीजिए या तो धेरी सासन परनाली क्यों आसफल रही ये भी question important है friends आप इसको भी याद रख सकते हैं किनी 5% का ही उत्तर लिखना है आपसे अगला question देखते हैं friends अगला question आप से कहा गया है कि अगला question है 1947 के भारती स्वातांतर आधिन्यम के परमुख बिसस्ताओं का उल्ले करें भेरी भेरी important question friends ये भी question बहुत बार repeat वे हैं आप इसको भी याद रख सकते हैं 1947 के भारती स्वातांतर आधिन्यम के परमुख बिसस्ताओं क्या थी ये आप याद रख सकते हैं और देन आपका last person friends दिया है कहा गया है कि आधुनिक भारत के इत्यास में समाजिक धारमिक सुधार अंतोलन पर परकास जाले ये भी question very very important है तो friends आप इसको भी याद रख सकते हैं इसी के साथ दूस्त में बता दो ये है general paper आपसे कहा गया है कि किनी 5 person को उतर देना है friends 5-10 person आपसे पूछा गया है और उनमें से आपको 5 person का ही उतर देना है तो ये है जो हम लोग आप इसके हैं friends वा हिस्टी जनरल पेपर तो चलिए हम लोग आप देखते हैं friends की SEC जो 45 marks की exam में पूछे जाते हैं वो क्या है SEC के बारे में हम लोग सबसे पहले distance करने से पहले में बता तो दोस्तों कि उपर बला पढ़ना बहुत जरूरी है उपर में आपसे कहा गया है कि सभी person के मान ब्राबर है और सभी person के उतर दे इसमें आपको सभी person के उतर देना है अगर आप उतर नहीं देते हैं तो आपका नंबर count नहीं होंगे तो यह ध्यान रखें कि examiner आपसे क्या कर रहा है तो चलिए सबसे पहला प्राशन आपके आज सामने आज चुका है कि कहा यह विशु की सबसे उची परती परतीमा statue of unity के सम्मंदित है किसे सम्मंदित है यह आपसे question कहा रहा है इसका answer क्या होगा जैसे लिखा है नरेंदर मोदी, मातमा गांदी आपसे और दो option कहा गया है कि सर्दार बल्लभाय पटेल या अटल ब्यारे बाचपे तो friends इसका सहिकतर हो जाएक option number C सर्दार बल्लभाय पटेल चलिए अगला question आपसे कहा गया है और जितना भी question SEC के है friends जो सबसे important है सबसे important question में बता रहा हूँ friends आज 40 question है जो बहुत important है यह question बहुत बार repeat होते है friends SEC का exam देने से पहले आप लोग ये भी याद रखें कि current में क्या गुजरे है current से 2-4 question आपसे SEC के exam देने से पहले-पहले friends पुशे जाते है तो यह याद रखें जैसे कहा कि 200 परियावरत दीबस कब मनाए जाता है यह तो सभी को पता है कि 200 परियावरत दीबस 5 June को मनाए जाता है अगला question क्युर चलते है कि आप से कहा गया कि स्वार्न मंदिर आवस्तित है तो याद रिखेएगा option number B से हुतर होगा option number D यानी 4 आप देख सकते हैं option number D में कहा है रिकोष्ण अरशन नमर। रिक्बेश, समवेद, अजयरेवद और घार्वेद जारेवेद होते हैं जैसे कहा है option कहा है friends की चानक की जाने जाते थे किस नाम से जाने जाते थे तो याद रखेगा यह तो बहुत इजी कोशन है अगर आप हिस्ट्री पड़ रहे हैं बिश्चनु गुप्त यह चलिए अगला कोशन के और move करते हैं अगला प्रशन आपसे कहा गया है कि स्वामी बिबेकरांद का वास्तव की नाम क्या था बहुत ही important question है friends तो याद रखेगा इसका से उत्तर हो जागा option number A यानि नरेंदर नात दत्ता चलिए अगला question के और चलते हैं अगला प्रशन है आदिगरंत पवित्र गरंत है किस धर्म का अधिगरंत पवित्र गरंत है most important है आपके सामने चार option है हिंदू धर्म, इसलामिक धर्म, सिख धर्म और क्रिस्चन धर्म तुम्हें बता दो friends इसका से उत्तर हो जागा option number C यानि सिख धर्म याद रखेगा बहुत ही important प्रशन है चलिए आगला question देखते हैं यह सब question एकज़ा में बारबार repeat होते है friends तो यह आप बिल्कुल याद रख सकते हैं याद रखने माले प्रशन है जैसे कहा है question number 8 कुचिपूरी निर्थिका विकास हुआ तो friends याद रखेगा इसका से उत्तर हो जागा option number A लोगनित है इसके सबस्तर आपसे यह भी पूछा जा सकता है friends कि जो ब्यूव है ब्यूव है किस राजज्य का निर्थिक है तो याद रखेगा friends ब्यूव है आसम का ये आप याद रख सकते हैं आसम का है याद रख सकते हैं चलिए अगला question के remove करते हैं अगला question आप से कहा है कि अल्ला रखा किस वाइद या अंतर के लिए परसिद है तो सभी को पता होता है friends ये question कोई खास important नहीं है ताबला ये तो सभी को मालू होना चाहिए चलिए question नमर अगला देखते हैं और अगला तो आम question है friends ये तो अधिकतर हम लोग न्यूज पे देखते रहते हैं कि धारा 307 तरकिस राजे सम्बन देते हैं और ये question हार एक साल repeat होते हैं ये ही एक question है जो हार एक साल repeat होते हैं हार एक semester में repeat होते हैं तो friends इसका सेर उतर तो आप लोगों को पता ही होगा ये जम कस्मी से related है चलिए आगला question को remove करते हैं ध्यान से देखे friends ये question current आपसे पुछा गया है SEC के exam देने से पहले friends में बता दूँ आप current affair की question को जरूर देखेंगे यहां से दो चार question आपसे exam में पुछे जाते है बिसु बैटमेंटन चेंपियन यानी 19 2019 में किस महला का इकल किताब जीता था तो friends ये बहुत ही important है और इसका सही उतर हो जगा option number C यानी PV सिंदू इसका सही उतर होगा option number C पीवी सिंदू चलिए आगला question को remove करते हैं अगला question है वर्ल्ड कप से related है ICC किर्केट वर्ल्ड कप 19 2019 का वीचे था कौन है तो friends ये तो सब को पता है कि इसका सही उतर होगा option number B इंगलेंड चलिए अगला question क्यों मूप करते हैं कि अगला question आपसे कहा है friends कि अगला आगरा का लाल किला किसी ने बनाये था अगरा को जो लाल किला है वह किसी ने बनाये था तो मैं बता दो friends इसका सही उतर होगा option number A अकबर आपसे यह भी पूशा जा सकता है कि आकबर ने कब बनाया था तो याद रहके अगा friends ये बनाया ता सो पंद्रह सो पैसाट में यह बिल्कुल सही उतर है और स्थान नमबर ए अकबर चलिए अगला कोश्ण के रिमूब करते हैं कोशन नमबर 15 कोशन फंद्रह कहाई फ्रेंट्स फिर्थिमें रासों के लेखा कौन है तो इसका सही उतर होगा आप्षय नमबर सी चंद्रबर्ध ही चलिए अगला कोशन के मूप करते हैं अगला परसने फ्रेंड्स कोशन में सिश्टिन का रहा है कि मुगल जीतरकला किसने किसके काल में सिखार पर पहुंचा था तो याद रेखेगा इसका सेउतरोगा जहांगिर चलते हैं बुलन दर्बाजा इस्तित है बुलन दर्बाजा जो है वो कहां इस्तित है तो इसका सेउतरोगा अफ्शन नमबर डी फातेपूर सिकरी यह भी मौस्ट इंपोर्टन्ट है और आगला कोशन तो दोस्तो एक बच्चा बच्चा को मालूम होता है कि भारत के पर्थम महिला रष्ट पती कौन थे अगर आप कोशन के रिमोव करते हैं अगला प्रेशन है आप से कहा है कि भारत का कोकिला की नाम से कौन जाने जाती है यह रहतर दार थे अपसे धरती का अभबा का नाम से जाने जाते हैं, तो चलिए अगला question की rule करते हैं, question meaning 21 है, आपसे पुछा है, कि जारकन में węd 6 again का परसिद 33 आस्थाल कौन सा है, तो इसका से äru तरक option number D प्रासनाथ, चलिए अगला question की rule करते हैं, अगला question है, आप friends आपसे कहा है कि पुरानों की अपने किया था फ्रेंड्स नमर C गुरू गोबिन सिंग ने कौशन नमर 24 के और मूब करते हैं और 24 वेरे वेरे इंपोर्टन कौशन है कहा है कि सिमांद गांधी के नाम से कौन जाने जाते थे तो याद रखेगा अब्दुल गफार खां अब्दुल गफार खां कोई हम आलम आरा भारत की पर्थम बोलती फिल्म है चली अगला कोशन के रिमूब करते हैं अगला प्रसन है आपके सामने 26 कि सुफी संथ की दरगाह अजमिर में इस्तित है तो याद रखेगा हजरत निजामुदिन ओलिया का दरगा सुफी संथ अजमिर में इस्तित है चली अगला question के move करते हैं अगला question है friends अगला question कहा है किसे ने कहा बेदों की और load चलें तो इसका सहीगत्रोग option नंबर b. दियानांद स्वरोसती नहीं जी नहीं कहा था कि बेदों की और load चलें चले question no 28 को move करते हैं 28 आप से कहा है कि सिंदु काटी सेविता समझ दी थे आयरन से या आप से कहाए कोपर से ब्रॉंच इसका से तो रहे अफिशन नमबर सी ब्रॉंच चलिए कोश्चन नमर 29 के रूब करते हैं कोश्चन नमर 29 फ्रेंट्स याद रहेगा यह थोड़ा अफ्शन गलत दिया वा है ताना भगत अंदुलन कब हुआ था तो फ से कहाए तो इसका सहे तो रहो का अवशनमर करते हैं तरफेश और पृवज इस स्बाइट के निर्मान किसने करवाई था तो याद रखिएगा इसका सेवत्रों को आफ्शन नमबर ए असोग जी ने चलिए कोशन नमबर 33 के ओचलते हैं सिमला की राजदानी कहां है सिमला की राजदानी फ्रेंड्स हिमाचार परदेश में है चलिए अगला कोशन की रुमूम करते हैं जर मिर्ट का है और अगर कहा जाए तो आसम का है यजविव याद रखिएए तो आप से कहा गया है फ्रेंड्स की जो जारकान के परवभ नहीं कोन है तो फ्रेंट्स ये दोनों अंसर हो सकता है तो आप इनेट में सर्च मारके देख सकते हैं अगला कोशन ने 35 जो सबसे important है और सबसे easy है भारत का राश्टी खेल क्या है भारत का राश्टी खेल फ्रेंट्स सभी को पता है कि क्या है होकी चलिए अगला कोशन के रमूब करते हैं अगला कोशन के रमूब करते हैं अगला प्रेंट्स आप से कहा है कि कि किस महान सासक को देवनाम पिरिदर्शी के नाम से भी जाने जाते हैं तो याद रहेखिए का फ्रेंट्स इसका से अभी नाम से जानते हैं तो चली अगला कोशन देखते हैं और आज का से लास्ट प्रस ने आपके सामने पंचतंत्र की रच्ना किस ने क्या था पंच्तंति की राचना विश्णू सर्मानिक किया था तो चलिए अगला कोशन के रुमूब करते हैं और आगला कोशन है आपके सामने भारत का राष्टी गीत किसी ने लिखा दोस्तों आपसे भारत का राष्टी गीत आपसे पूछा है तो याद रहेगा बलकीम चंद्र चटर जी यह के स्ट्टी गीत गड़वड़ी करते हैं क्या राष्टी गीत और राष्टी गान में लोग फरक समझने पाते हैं और उल्टा मतलब यानि ओपोजिट एंसर मार कर चले आते हैं तो फ्रेंड्स याद रहेगा भारत का राष्टी गीत कहा था बलकीम चंद्र च में तब तक के लिए दुस्तों जय हिंद जय भारत बंदे मातरम